स्वागत है आपका मेरे चैनल Education with Gaurav में। कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी? फ्रेंड्स, आपके एग्जाम्स की डेट आ चुकी है। lecturer का स्क्रीनिंग जो एग्ज़ाम है वो 21 मार्च को होने जा रहा है। फ्रेंड्स, मेरे ख्याल से आप सभी ने जो है डेट देख ली होगी और सभी को अब पता चल गया होगा और आप लोग तैयारी में लग चुके होंगे। ओके दोस्तों, तो जीके वगैरह, जीएस वगैरह ये सब चीज़ें आप पढ़ ही रहे होंगे, लेकिन अब कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो किसी को मिल नहीं रहे हैं, तो उसके बारे में कई बच्चों ने मुझसे बात की, तो इसलिए मैं उनको ढूंढ के आपके बीच में लाया हूँ। और उसी में से एक है आपका intellectual property राइट्स, यानी बौद्धिक संपदा वाला जो टॉपिक है, तो वो काफ़ी थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हो सकता है कि इससे सवाल पूछा जाए और rti जो है उससे भी सवाल पूछा जा सकता है। ओके, तो फ्रेंड्स इसी के बारे में जो है हम आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अब चलिए मेरे साथ जो है हम लास्ट तक बने रहिए आप लोग, और जो भी चीज़ें मैं बताऊंगा उसको नोट करते हुए चलिए, क्योंकि मैंने इसमें ज़्यादा कुछ लिखा हुआ नहीं है। तो आप लोग जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगता है आप उसको नोट करते हुए चलिएगा। ओके, और अगर आपको टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड नोट्स चाहिए तो आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे और साथ ही जो टेस्ट सीरीज हैं वो भी दी जाएंगी और आपको ये पेड नोट्स मिलेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो आज हम जो है बात करने वाले हैं बौद्धिक संपदा अधिकार, intellectual property right. ओके, तो क्या होता है, सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि बौद्धिक संपदा आखिर होती क्या है, तब हम अधिकार की बात करेंगे। तो बौद्धिक जो संपदा है दोस्तों, उससे तात्पर्य होता है कि कोई भी व्यक्ति होता है, कोई संस्था है, उनके द्वारा जब भी कोई मतलब ऐसा साहित्य जो है उसकी साहित्य हो गया, कोई कला हो गई, कोई चित्र हो गया, कोई प्रतीक हो गया, कोई डिज़ाइन हो गया, वो चीज़ें जो है वो सृजित की जाती हैं, उनके द्वारा उसको बनाया जाता है। तो उसके संबंध में ये क्या हुआ कि उनकी बुद्धि के द्वारा जो है उसका निर्माण किया गया है। तो इस यानी कि बुद्धि के द्वारा उसका निर्माण या सृजन किया गया, तो उस पर क्या होना चाहिए, उनका जो है वो बौद्धिक अधिकार होना चाहिए। ठीक है, तो उनके बौद्धिक सृजन के बदले में उनको कुछ अधिकार प्रदान किए जाते हैं, समझ गए। उसी अधिकार को हम क्या कहते हैं, बौद्धिक संपदा कहते हैं। ठीक है ना। और फ्रेंड्स, जो बौद्धिक संपदा अधिकार हैं उनका दिए जाने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि मानव की जो सृजनशीलता होती है, यानी कि उसकी क्रिएटिविटी होती है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहित करना होता है। समझ गए। तो बौद्धिक संपदा यानी कि जो भी मनुष्य अपने बुद्धि के द्वारा किसी भी प्रकार की नई खोज, कलाकृति, इस प्रकार की चीज़ें करता है, तो उसको सुरक्षित रखने के लिए उसको कुछ अधिकार प्रदान किए जाते हैं, उसको हम बौद्धिक संपदा अधिकार, intellectual property राइट्स कहते हैं। ओके, अब हम देखते हैं कि इसके क्या-क्या प्रकार होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रकारों के। ठीक है, अरे यार ये नोटिफिकेशन बंद करने के बाद भी क्यों आ रहे हैं, तो फ्रेंड्स, प्रकारों की अगर बात करें तो बौद्धिक जो संपदा है उसके जब हम प्रकारों की बात करते हैं तो सबसे पहले इसमें बात आती है कि पेटेंट। पेटेंट क्या होता है? तो सबसे पहले आपने कई बार जो है सुना होगा कि इसका पेटेंट लेना मिल चुका है, इनको पेटेंट मिल चुका है। पेटेंट का मतलब होता है कि जब भी कोई नया जो इनोवेशन होता है, आविष्कार, जो कि अभी तक क्या है पूरे दुनिया के अंदर कहीं भी सार्वजनिक रूप से नहीं हुआ है या सार्वजनिक उसका नहीं हुआ है, जो कि एकदम नया है, तो उस आविष्कार के अनुप्रयोग के लिए पहले जो है वहाँ की जो सरकार है वो अनुमति दे देती है। यानी वो देखती है कि जो वो आविष्कार हुआ है वो व्यावहारिक रूप से क्या है, एप्लीकेबल है कि नहीं है, समझ गए। जैसे कि अगर आईआईटी रुड़की के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने लॉकडाउन के दौरान कोरोना को टेस्ट करने के लिए, के लिए क्या बनाई थी, एक ओरल डिवाइस बनाई थी, जिससे कि मतलब वो दो, दो मिनट या पाँच मिनट के अंदर जो है कोरोना का टेस्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार की वो एक डिवाइस बना सक, सपोज उन्होंने बना दी, उसके बाद वो भारत सरकार के पास उसको जाए देंगे और उसके बाद जो है सरकार चेक करेगी कि वो एप्लीकेबल है कि नहीं है। जब वो सरकार उस चीज़ से संतुष्ट हो जाती है तो उसके बाद जो है वो आविष्कार करने वाला जो भी होगा या जो भी संस्था होगी उस पर उसका क्या हो जाएगा, अनन्य अधिकार हो जाएगा, यानी कि वो उसके नाम से दर्ज हो जाएगी और इस प्रकार से उसको पेटेंट मिल जाएगा उसका, जो कि कितने सालों के लिए मिलता है, 20 वर्षों के लिए जो है वो पेटेंट दिया जाता है फ्रेंड्स। तो नॉर्मली जो पेटेंट है वो कितने वर्षों के लिए दिया जाता है, 20 वर्षों को दिया जाता है, जिस दिन रजिस्टर हुआ उसके 20 सालों तक, यानी कि 20 वर्षों तक उस व्यक्ति का उस पर अनन्य अधिकार है। उसके अलावा जो है उस चीज़ को जो है वो कोई भी नहीं बना सकता है उस व्यक्ति या उस संस्था के अलावा। ओके, तो ये होता है आपका पेटेंट। और इसके संबंध में जो दोस्तों एक अधिनियम भी आया था उसका नाम है पेटेंट एक्ट 1970। ओके, तो पेटेंट एक्ट जो 1970 है ये इसी के बारे में है कि जो पेटेंट है वो किस प्रकार से रजिस्टर्ड होगा, किस प्रकार से उसके अंदर जो और चीज़ें प्रोसेस चलेंगी, ठीक है। और इसमें संशोधन हुआ एक्ट के माध्यम से 2005 में, ठीक है। तो ये जो दोनों ही एक्ट हैं ये भारत में पेटेंट जो एक्ट पेटेंट होता है उसके रजिस्ट्रेशन के लिए, उसके एप्लीकेशन के लिए जो है वो कार्यदायी होते हैं। ओके, अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कि कॉपीराइट क्या होता है। कॉपीराइट, तो कॉपीराइट क्या होता है दोस्तों? कॉपीराइट के अंतर्गत जो है वो ज़्यादातर कैसी सामग्री आती है, ऐसी सामग्री जैसे कि पुस्तकें हो गई है ना, कोई कंप्यूटर प्रोग्राम, कोई डेटाबेस हो, कोई चित्रकला, कोई मूर्तिकला, कोई संगीत, कोई सिनेमा, कुछ इस ये कोई कोई विज्ञापन हो सकता है, कोई भी मैप हो सकता है। तो इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं ये कॉपीराइट के अंतर्गत आती हैं। यानी कि यहाँ पर जो है जो भी इसका राइटर होगा या इसको क्रिएट करने वाला होगा उनके जो है उन अधिकारों को इसके अंतर्गत संरक्षित किया जाता है। आपने देखा होगा कि कोई भी जो बुक होती है उसके जो फ्रंट पेज पे जो है, जो पेज के बाद जो है एक पेज होता है उसमें उन्होंने लिखा रहता है कि यह कॉपीराइट एक्ट के तहत इस व्यक्ति का इस पर अधिकार है या इस संस्था का है, और इस पर अगर कोई भी इसको इसका उल्लंघन करता है तो ये कानूनी रूप से क्या है, दंडकारी है। ओके, तो ये होता है कॉपीराइट उसका। अब इसमें दो प्रकार से जो है मेनली जो है वो जो अधिकार होते हैं वो प्रोटेक्ट होते हैं। एक तो नैतिक रूप से, नैतिक रूप से कैसे होंगे? नैतिक रूप से तो मतलब उस जो लेखक या रचनाकार का वहाँ पर जो है कोई पैसे वाला हित इन्वॉल्व नहीं होगा, लेकिन उसका नैतिक रूप से तो उस पर नाम है, उसने उसको क्रिएट किया है, उसने लिखा है उस बुक को, तो इसलिए जो है ये नैतिक उसका अधिकार हो गया। दूसरे होते हैं आर्थिक अधिकार, यानी जिसके अंतर्गत अगर जो कोई अदर व्यक्ति है वो उस उसके जो भी मटेरियल है उसको न तो कहीं यूज कर सकता है, न तो उसको अलग तरीके से बेचकर पैसा कमा सकता है, समझ गए। तो ये होता है आर्थिक अधिकार। तो इस प्रकार से ये कॉपीराइट जो है कानून होता है। अब इसको सुरक्षित करने के लिए जो है भारत के अंदर कौन सा एक्ट है, कॉपीराइट एक्ट 1957। ओके, तो ये जो कॉपीराइट एक्ट 1956 का, इसके अंतर्गत जो कॉपीराइट है वो क्या है, एक दंडकारी अपराध है, यानी कि वो दंडनीय है, समझ गए। उसमें आपको जुर्माना वगैरह लग सकता है या मानहानि या कई तरह की चीज़ें उसके अंदर होती हैं। तो फ्रेंड्स ये है कॉपीराइट। अब एक चीज़ इसमें आती है copy left, copy left, copy left क्या होता है? कॉपी लेफ्ट का मतलब होता है कि जब जो कोई रचनाकार होता है या कोई भी लेखक होता है वो अपने किसी किसी की किसी भी उसकी रचना को यूज करने का अधिकार दे देता है, यानी कि वो क्या करता है, अपनी सहमति प्रदान करता है कि आप इस पर कोई ड्रामा बना सकते हैं, कोई नाटक बना सकते हैं, कोई फिल्म बना सकते हैं। तो आपने एक तरह से अपना लाइसेंस दे दिया अपना उसको कि आप उस पर काम कर सकते हैं, तो उसको कहते हैं कॉपी लेफ्ट। ओके, तो इस प्रकार से फ्रेंड्स ये होता है कॉपीराइट। ओके, चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो है इसमें आती है हमारी तीसरी चीज होती है ट्रेडमार्क। अब ये ट्रेडमार्क क्या होता है? जो ट्रेडमार्क है फ्रेंड्स, ट्रेडमार्क से तात्पर्य होता है कि ऐसा कोई भी चिन्ह, ठीक है ना, या या कोई भी ऐसा साइन हो सकता है, या कोई ऐसा हो सकता है दो या दो से ज़्यादा जो अक्षर होते हैं यानी वर्ड्स होते हैं उनका ग्रुप हो सकता है, कोई थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर हो सकता है, कोई भी उसका कोई भी एक टोन हो सकती है, मतलब रिंग टोन हो सकती है, या कोई एक पर्टिकुलर संगीत हो सकता है, ध्वनि हो सकती है। ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो किसी भी अगर वस्तु और सेवा के लिए किसी पर्टिकुलर रूप से आरक्षित कर दी गई हैं, जो कि क्या करेगी, कोई भी गुड्स है, कोई सर्विस है, उसको दूसरी सर्विस से अलग करेंगे, है ना, तो वो क्या कहलाएगा, उसका ट्रेडमार्क कहलाएगा, ठीक है ना। और उस ट्रेडमार्क का उल्लंघन करना भी जो है कानूनी रूप से अपराध है। ओके, और इसी के अंतर्गत जो है वो बनाया गया है ट्रेडमार्क एक्ट 1919, और उसको उसी के अंतर्गत जो है एक और एक्ट बनाया गया औद्योगिक डिजाइन एक्ट 2002, सन 2000 में। तो इसके अंतर्गत क्या किया जा सकता है कि जो औद्योगिक, आपने देखा होगा कि जो इंडस्ट्री में जो डिजाइनिंग होते हैं उनके पर्टिकुलर कोई लोगो होते हैं, उनका कोई स्पेशल डिज़ाइन होता है, थ्री डी स्ट्रक्चर होगा या उस पर कोई विशेष रेखाएं होंगी, तो ये जो है वो उस पर्टिकुलर जो है वो कंपनी के नाम का ट्रेडमार्क होता है और उस पर कोई और जो है उसको नहीं उसको कॉपी कर सकता है, और वो ऐसा कॉपी करना जो है वो कॉपीराइट कानून का उल्लंघन है, क्योंकि उसके वो ट्रेडमार्क का उल्लंघन है, समझ गए। तो जो जैसे आपने देखा होगा कुछ स्पेशल कंपनियों का जो है वो स्पेशल अपने लोगो होते हैं, लेकिन उनके ही नाम से जो है जो जो कॉपी कॉपी वो करते हैं, जो फर्स्ट कॉपी निकालते हैं, वो आपके उन्हीं के लोगों का इस्तेमाल करके उस उस प्रकार की चीज़ें निकालते हैं। जैसे नाइकी के हो गए, उनकी फर्स्ट फर्स्ट कॉपी इस तरीके के निकालते हैं, तो उनको भी जो है वो परमिशन लेनी पड़ती है। लेकिन कहीं आपने जो मार्केट में लोकल जो चीज़ें देखी होंगी उसमें जो है उनके नाम के ऊपर क्या किया जाता है, उसके स्पेलिंग में थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे वो, ठीक है ना। जैसे एडिडास को एडिबास कर देंगे, इस प्रकार की जो चीज़ें कई बार वो करते हैं ताकि इस प्रकार के कानूनों से बचा जा सके, समझ गए, यानी कॉपीराइट का उल्लंघन ना हो। तो ये होता है हमारा ट्रेडमार्क। और उसके लिए दो प्रकार के एक्ट मैंने बताए, ट्रेडमार्क एक्ट 1999 के अंदर बना था और उसके अलावा डिजाइन, औद्योगिक डिजाइन एक्ट 2000 में बना हुआ है। ओके, तो ये है फ्रेंड्स हमारा कॉपीराइट। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि भौगोलिक संकेतक यानी कि आपका जीआई। आपने बहुत बार सुना होगा अखबारों में कि बहुत बार आता है कि इन दो राज्यों के बीच में इस चीज़ के लिए जो है वो लड़ाई चल रही है और उसके जीआई के लिए लड़ाई चल रही है। तो आखिर ये जीआई होता क्या है? जीआई का मतलब होता है फ्रेंड्स ज्योग्राफिकल इंडिकेटर। ओके, यानी कि कोई पर्टिकुलर जो वस्तु होती है, कोई भी चीज़ होती है, वो किसी पर्टिकुलर स्थान में अगर विशेष रूप से उगाई जाती है या पैदा की जाती है या पारंपरिक रूप से उस स्थान से पैदा हुई है, तो वहाँ पर उस स्थान को उस वस्तु से क्या कर सकते हैं, कनेक्ट कर देते हैं। किसके माध्यम से? जीआई टैग के माध्यम से। जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल कश्मीर जो है, कश्मीर कश्मीर का जो है केसर बहुत प्रसिद्ध है। तो ये कैसे हुआ? जब कश्मीर के केसर को एक जीआई टैग दिया गया कि भाई ये केसर कश्मीर का है और वहाँ पर इसको, इसका ज्योग्राफिकल इंडिकेटर उसको टैग मिल चुका है। जैसे कि तिरुपति के लड्डू बहुत फेमस हैं। ऐसे ही आपने कुछ टाइम पहले, जैसे अभी एक दो साल पहले की बात है, जबकि मध्य प्रदेश में एक झबुआ नाम का स्थान है, झबुआ, झबुआ, तो यहाँ पर जो है एक मुर्गा जो है वो बहुत फेमस है, उसका नाम है कड़कनाथ मुर्गा। तो वो कड़कनाथ मुर्गा काले कलर का होता है, तो उसका मीट आपको पता है पंद्रह सौ रुपये किलो के तक बिकता है, इतना ज़्यादा वो डिमांड में है। तो वो जो मुर्गा है वो स्पेशली पहले वहीं पाया जाता था, तो इसलिए वहाँ पर उसको जीआई टैग मिला और जीआई टैग मिलने के बाद जो है वो उसकी जो कीमतें हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो मेनली ये किस लिए दिया जाता है जीआई टैग, ताकि जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा उस क्षेत्र के अंदर उसका प्रचार प्रसार किया जा सकता है उस प्रोडक्ट का, और उस प्रोडक्ट का जो है वो विश्वव्यापी एक तरह से मार्केटिंग की जा सके। ओके, तो इसलिए यहाँ पर जीआई टैग का उपयोग किया जाता है। तो आप समझ गए। तो, तो भारत में फ्रेंड्स इसके लिए जो है एक एक्ट बनाया गया है जीआई एक्ट 1999 में, ठीक है ना, और 2003 से ये पूरी तरीके से लागू है। और भारत के अंदर जब भी कोई वस्तु अगर आप किसी पर्टिकुलर जगह पे बनती है तो हम क्या कर सकते हैं, उस जगह के लिए उसको आवेदन कर सकते हैं कि भाई हमको यहाँ का जीआई टैग चाहिए। और एक बार जो है सरकार जब उसको पूरी तरह से संतुष्ट हो जाएगी और वहाँ पर उसको जीआई टैग मिल जाएगा, तो उसके बाद उस वस्तु का जो है वो एक तरह से ब्रांडिंग शुरू हो जाती है। जैसे कि आपका कश्मीर का जो शॉल है वो बहुत फेमस है, है ना।
तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं ये जीआई टैग के अंतर्गत आती हैं। और कौन-कौन से उत्पाद हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है इसमें, कृषि उत्पाद हो सकते हैं, खाद्य पदार्थ हो सकते हैं, कोई हस्तशिल्प है, कोई डिजाइनिंग की कला है, ये सारी की सारी चीज़ें जीआई टैग के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। और जीआई क्या करता है, सुनिश्चित करता है कि पंजीकृत जो भी यूजर है उसके अतिरिक्त कोई भी उस नाम से जो है उत्पाद को बेच ना पाए, है ना। तो इसीलिए जो है वो जीआई टैग के लिए इतनी ज़्यादा लड़ाई चलती रहती है, है ना। आपने देखा होगा कभी जो है रसगुल्ले की जीआई टैग के लिए लड़ाई चलती है, तो इस प्रकार की चीज़ें चलती रहती हैं। और ये न केवल देश में चलती हैं बल्कि इंटरनेशनली भी ये चलती रहती हैं। जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले की बात है कि भारत ने जो है वो जो बासमती राइस है उसके लिए जो है इंटरनेशनल जो intellectual property rights organisation है उसमें आवेदन किया। उन्होंने कहा कि हम हमारे यहाँ भाई बासमती है तो हम हमको जीआई टैग मिलना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान ने उस पर क्या किया, एक तरह से आपत्ति जताई अपनी और एक तरह से उसका विरोध किया, क्योंकि उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ भी तो यही जो है सेम बासमती राइस मिलता है तो इनको पेटेंट क्यों दिया जाए। तो इस पर इस कारण से पेटेंट नहीं मिल पाया है, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो बौद्धिक संपदा जो अधिकार होते हैं वो क्या करते हैं, सुरक्षा करते हैं हमारी, समझ गए। और ये इसलिए होते हैं कि ताकि कोई भी जो है किसी और के प्रोडक्ट को कॉपी ना कर पाए, समझ गए। अब इसमें जो है और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, अगर सॉफ्टवेयर की बात करें तो सॉफ्टवेयर में भी यहाँ पर दो चीज़ें होती हैं। सॉफ्टवेयर होते हैं, एक तो ओपन सोर्स होते हैं, एक तो क्लोज सोर्स होते हैं। जब सॉफ्टवेयर बनाने वाला जो है कोई भी, वो क्या करता है, कुछ टाइम के लिए उसको अपने पास रखता है उसका पेटेंट, और उसके बाद जो है उसको बना देता है एक सबके लिए ओपन कर देता है, तो उसको फिर कहते हैं ओपन सोर्स। जब तक वो उसके पास रहता है उसको क्लोज सोर्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए देखिए, आपका जो गूगल का जो प्रोडक्ट है एंड्रॉयड, तो एंड्रॉयड जो है वो गूगल ने क्या किया है, उसको ओपन सोर्स रखा है। तो ओपन सोर्स रखने से क्या हुआ कि जो एंड्रॉयड है उसको प्रत्येक कोई भी कंपनी है उसने फटाफट से उसका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। यानी कि एंड्रॉयड यूज़ करने के लिए उन्होंने गूगल को पैसा नहीं चुकाने पड़ते हैं, समझ गए। तो इससे क्या हुआ, जो, जो एंड्रॉयड है उसका जो है प्रचलन इतना बढ़ा कि आज हर एक जो फ़ोन है वो लगभग एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म पे चलता है, एप्पल ओएस को छोड़कर, है ना। तो ये होता है ओपन सोर्स, जिसके अंतर्गत जो कोई भी पर्टिकुलर उस कंपनी हार्डवेयर बनाने वाली वो उसको उस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर सकती है, तो उसको ओपन सोर्स कहते हैं। फिर जो दवाइयाँ हैं उसमें भी चलती है, एक तो होती है ब्रांडेड दवाइयाँ, दूसरी होती है जेनरिक मेडिसिन। जब कोई नया जो है कंपनी आर एन डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट के द्वारा नया जो है प्रोडक्ट बनाती है या नई दवाई का खोज करती है, जैसे कि अभी टीके की खोज हुई है सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा, तो वो क्या करती है, उसका पेटेंट रख लेती है। अब जैसे 20 सालों के लिए उनके पास पेटेंट है, लेकिन जब 20 साल पूरे हो जाते हैं तो उसके बाद वो क्या होता है, वो पेटेंट उनसे छिन जाता है। फिर क्या होता है, कोई भी जो है एक्स वाई जेड जो है छोटी मोटी कंपनी फार्मा इधर उधर की, वो क्या करेगी, उनका उसी ब्रांड के अंदर जो भी जो है उसका ऑर्गेनाइजेशन होगा, जो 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 उसके अंदर दवाइयाँ मिली होंगी उसी सेम चीज़ को क्या है वो अलग अलग नामों से बेचने लग जाएगी। तो वो जो दवाइयाँ होती हैं वो क्या होती हैं, बहुत सस्ती पड़ जाती हैं। तो इंडिया जो है इस प्रकार की जो जेनरिक मेडिसिन है उनको बनाने के लिए पूरी दुनिया के अंदर जाना जाता है और पूरी दुनिया में यहाँ पर, यहाँ से जो जेनरिक जो मेडिसिन है उसका एक्सपोर्ट किया जाता है। आपने, आपको पता है कि वर्तमान में जो है वो बहुत सारे जेनरिक मेडि-, मेडिसिन के जो है स्टोर्स भी जो हैं वो खुले हुए हैं, ठीक है। तो वो स्टोर्स क्या करते हैं, इसी प्रकार की दवाइयाँ देते हैं। अब वो दवाइयाँ ऐसी नहीं कि कोई नकली दवाइयाँ होती हैं, वो दवाइयाँ असली होती है, लेकिन बस ये होती है कि वो ब्रांडेड नहीं होती हैं। ओके, तो इस प्रकार से जो है दोस्तों ये काम करता है, ठीक है। अब इंटरनेशनली भी देखते हैं, इंटरनेशनली यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन इसके लिए काम करती है, वो है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, जिसको कहते हैं world intellectual property organisation. Okay, 1967 में ये ऑर्गेनाइजेशन बना था। इसका जो मुख्यालय है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। तो ये आपको याद रखना है कि इसका जो मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है वो कहाँ है, जेनेवा स्विट्जरलैंड। और 1975 में भारत ने इसकी मेंबरशिप ले ली थी। तो मेंबरशिप लेने से, से क्या होगा कि अगर भारत का कोई भी intellectual property है जो, जो कि भारत के अंदर इन्वेंट हुई है, और अगर वो किसी देश के अंदर जो है वो यहाँ से कोई उसको आइडिया को चुरा कर किसी और देश के अंदर उसको पेटेंट करवाता है, अमेरिका में जाके कहीं भी इधर उधर, तो फ्रेंड्स उसके ऊपर जो है इस प्रकार के जो ये ऑर्गेनाइजेशन होता है ये इन पर नज़र रखता है, ठीक है। और इसका काम है कि दुनिया के अंदर जो रचनात्मक गतिविधियां हैं, क्रिएटिविटी है लोगों के बीच में, वो किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा उसको प्रोडक्ट किया जाए, उसको बढ़ाया जाए। तो इस प्रकार से ये काम करता है आपका विश्व बौद्धिक संपदा अधिकार संगठन, ठीक है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आपका जो चाइना होता है, चाइना में इस प्रकार के कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। आपको पता है चाइना के अंदर जो है, चाइना ने इतनी बड़ी जो इकोनॉमिक जो ग्रोथ प्राप्त की है वो आर एन डी के द्वारा नहीं की है। आर एन डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट तो उन्होंने अब करना शुरू किया है, लेकिन उससे पहले वो क्या करते थे कि दूसरे देशों का जो प्रोडक्ट होते उनको खोलकर उनके अंदर की टेक्नोलॉजी चेक करके और उसी से रिलेटेड जो है चीज़ों को इतनी बल्क में जो है मैन्युफैक्चर कर देते थे कि उनकी कीमतें बहुत ज़्यादा गिर जाती थी और पूरी दुनिया के अंदर उनके माल जो है वो फैल गए। इसी तरीके से जो है चाइना ने क्या किया, पूरी दुनिया के मार्केट पर कब्जा किया, ठीक है। तो ये है दोस्तों विश्व बौद्धिक संपदा ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में ये आ चुका होगा। अब हम बात करेंगे आज दूसरे जो टॉपिक हमारा वो है सूचना का अधिकार यानी कि आरटीआई। ओके, आरटीआई जो एक्ट है 2005 में बना था। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर सूचना के अधिकार का मतलब क्या है और सूचना का अधिकार की ज़रूरत क्या थी। तो फ्रेंड्स जो कोई भी डेमोक्रेसी होती है उसके अंदर आपको पता है कि जो जनता है वो अपने प्रतिनिधियों को चुनती है और जनता को ये पूरी तरीके से जानने का अधिकार है कि उनके जो जनप्रतिनिधि हैं, उनके जो जो उन्होंने रिप्रेजेंटेटिव भेजे हैं अपने, वो काम कैसा कर रहे हैं, वो उन, जो उन जिस प्रकार के उन्होंने वादा किया था उसके अकॉर्डिंग वो काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, वो अपने कर्तव्यों का पालन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये सारा सुनिश्चित करना किसका काम होता है, ये इनका काम होता है, की जो जनप्रतिनिधि, तो उसके लिए जो जनता को पता कैसे चलेगा, भाई जनता को पता चलेगा जब जब वो उसको information दी जाएगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए जो है वो सूचना का अधिकार जो है वो लाया गया, जिसके अंतर्गत इसका मेन उद्देश्य है कि शासन में किस तरीके से एक ट्रांसपेरेंसी हो, एक जवाबदेही हो। इसके अंतर्गत इसको जो है लागू कर दिया गया कब, 15 जून 2005 से अधिनियम लाया गया और 12 अक्टूबर 2005 से इसको पूरी तरीके से लागू कर दिया गया। फ्रेंड्स, इसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इस धारा में बोला गया है कि आप क्या करेंगे, पहले तो स्वतः ही रूप से क्या करेंगे, जितनी भी आपकी जो योजनाएँ होती हैं या पब्लिक जो भी कोई भी अधिक संस्था जो है वो गवर्नमेंट के अंदर में जो जो काम करती है, वो जब कोई काम करेगी तो वो क्या करेगी, अपने जो information है उसको पब्लिक डोमेन में जो है रखने की कोशिश करेगी। यानी कि अपनी जो जितनी भी information है उनको खुद ब खुद क्या करेगी, जो उनकी साइट्स होती हैं वेबसाइट्स, उन पर अपलोड करने की कोशिश करेगी और उसके बाद जो है सूचना मांगने पर जो है वो तुरंत सूचनाएँ प्रदान करेंगी। सूचना में क्या-क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई रिकॉर्ड हो सकता है, कोई दस्तावेज हो सकता है, कोई ईमेल हो सकता है, या कोई जो है किसी ने आपस में जो है कोई विचार साझा किया वो हो सकता है, कोई प्रेस रिलीज हो सकती है, जैसे अलग-अलग प्रकार के जो ठेके टेंडर वगैरह दिए जाते हैं, गवर्नमेंट टेंडर मिलते हैं, कोई नई जो है वो सरकार ने बहुत बड़ा खर्चा किया है किसी चीज़ के ऊपर, उसके बारे में information, यानी कि इन सारी चीज़ों के बारे में सरकार के जो अधिकारी होंगे उनको क्या करना पड़ेगा, information जनता को प्रोवाइड करवानी पड़ेगी इस अधिनियम के अंतर्गत। और वो अधिनियम, वो जो एक्ट है, जब वो information मांगी जाएगी तो वो किसके फॉर्म में होगी, वो कोई भी हो सकता, कुछ मतलब वो एक फोटोकॉपी दे सकते हैं या कोई सीडी दे सकते हैं, कोई वीडियो कैसेट दे सकते हैं आपके पास, या कोई भी इस प्रकार की जो सामग्री है या कोई उससे उससे रिलेटेड सैंपल दे सकते हैं, ताकि आपको उस सूचना के बारे में पता चले, ठीक है ना। लेकिन इसके लिए कई रूल्स भी बनाए गए हैं, ऐसा नहीं है कि ये हवा में है, अगर कोई ना दे तो क्या होगा फिर, है ना। पहले तो जो भी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं इसके अंतर्गत, सूचना के अधिकार के अंतर्गत, वो क्या होगा, 30 दिनों के अंदर जो है वो देनी होती है। कोई भी लोक सेवा का अधिकारी है, कोई भी अधिकारी है, कोई भी विभाग है, संस्था है, उसको तीस तीस दिनों के अंतर्गत इस सर्विस को देना जरूरी है, यानी कि सूचना जो मांगी गई है वो देना जरूरी है। ओके, और कौन मांग सकता है इसको, भारत का कोई भी जो नागरिक है एक्स वाई जेड, वो जो है इसके अंतर्गत सूचना मांग सकता है। ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि कोई मांगे मांग सकता है, कौन नहीं मांग सकता है, जिसको भी जानकारी है वो मांग सकता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो है ये सूचना मांगी जाती है। अगर 30 दिन में नहीं दी जाएगी तो क्या हो सकता है, उसके बाद जो है फ्रेंड्स इसके अंदर अपीलेट जो ट्रिब्यूनल होता है, उसमें प्राइमरी अपीलेट अपीलेट ट्रिब्यूनल होता है, उसमें शिकायत की जा सकती है। उसके बाद भी अगर सुनवाई नहीं होती है तो केंद्र और राज्यों के स्तर पर जो है वो क्या बनाए गए हैं, सूचना आयोग बनाए गए हैं। एक तो केंद्र के स्तर पर होता है, उसको कहते हैं केंद्रीय सूचना आयोग। राज्यों के स्तर पर भी होते हैं राज्य सूचना आयोग, जिनमें कि सूचना आयुक्त बैठते हैं और उनका जो ये काम यही है कि इस प्रकार के जो है वो सुनिश्चित करेंगे कि क्या जो है जो मांगी गई सूचना है वो लोक सूचना अधिकारी के द्वारा दी जा रही है कि नहीं दी जा रही है, ठीक है ना। तो ये सुनिश्चित करना उनका काम है। अगर जो है केंद्रीय जो सूचना आयुक्त की बात करें तो उसमें भाई मे, मेन तो एक सूचना आयुक्त होता है, बाकी उसके अलावा दस अदर मेंबर्स भी होते हैं। इसी प्रकार राज्यों में होता है। और अगर ये नहीं देता है, कोई भी अधिकारी इस प्रकार की सूचना देने से मना करता है तो दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से उस पर क्या लगाया जाएगा, जुर्माना लगाएगा और पच्चीस हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है जो उसकी सैलरी से काटा जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार की इसके अंदर प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। और जितने भी आपके पब्लिक इसमें जो सरकारी विभाग होते हैं वो सब इसके अंतर्गत आते हैं। जो पब्लिक सेक्टर यूनिट होते हैं, पी एस यूज होते हैं, जो मतलब जो सरकार की मदद से चल रहे हैं, ठीक है ना, जैसे कि आपको ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और ये सब चीज़ें, ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर भी information मांगी जा सकती है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, सर्वोच्च न्यायालय, ये सारे के सारे इसके अधिनियम के अंतर्गत आते हैं, ओके। कोई भी इसके दायरे से बाहर नहीं है, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर है वो इससे बाहर है। यानी कि पूरी तरीके से अगर कोई पूरी निजी संस्था है तो वहाँ पर आप ये इस सूचना के माध्यम से इसकी, इसके माध्यम से सूचना को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा सेक्टर है जो कि गवर्नमेंट को आंशिक रूप से उसको फंडेड कर रही है, या हो सकता है कोई एनजीओ हो जिसको फंडेड कर रही है, तो वहाँ पर भी जो है वो उसके खर्चों का या अदर जो है सूचनाओं का प्रावधान इनके द्वारा मांगा जा सकता है, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों आरटीआई, यानी कि right to education, right to information. ये क्या है, भारत सरकार के द्वारा या जो भारत की संसद है उसके द्वारा ये बनाया गया कानून है, जो कि भारत के जो लोग हैं उनके नागरिकों को जो है वो सशक्त बनाने के लिए, जो सरकार है उसमें किस प्रकार से पारदर्शिता लाई जाए, उत्तरदायिता, उत्तरदायित्वपूर्ण यानी कि अकाउंटेबिलिटी उनकी फिक्स की जाए, भ्रष्टाचार को किस प्रकार से कम किया जाए, और लोकतंत्र जो है उसमें प्रत्येक नागरिक की एक तरह से भागीदारी कैसे सुनिश्चित हो, ये सब सुनिश्चित किया जाए। तो ये सब चीज़ें होती हैं आपके इसके अंतर्गत, ठीक है। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए होंगे कि आरटीआई के बारे में और साथ के साथ जो हमने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स डिस्कस किए। तो फ्रेंड्स अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। तो मिलते हैं जल्दी, मैं कुछ और टॉपिक के साथ ज़रूर आपके बीच में आऊँगा। तो I hope आपको पसंद आया, तो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और thank you so much, have a good day.